Welcome to Edneet. घर गृहस्थी व बॉडी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। नीचे दिया गया रेड बटन दबाकर ये फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं हिमाचली धाम में बनाया जाने वाला रौंगी व अरबी का मदरा। हिमाचल में किसी भी शुभ अवसर पर दिए जाने वाले प्रीतिभोज को धाम कहा जाता है। इसमें जो डिशेस बनाई जाती हैं उनको बनाने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। धाम में व्यंजनों को चावल के साथ परोसा जाता है। रौंगी अरबी के मदरे की ऑथेंटिक रेसिपी के लिए ये वीडियो देखें। इसके लिए हमें चाहिए आधा कप रौंगी, जिसे लोबिया भी कहा जाता है, तीन से चार छिली हुई अरबी। खड़े मसालों में हम लेंगे एक तेज पत्ता, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी, दो लौंग, एक सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चौथाई कप दही। हमें यहाँ पर गाढ़ा दही लेना है और वो ज़्यादा खट्टा भी नहीं होना चाहिए। एक चौथाई कप फ्रेश क्रीम, ये ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पर दूध की मलाई ली है और देसी घी। Let us start. सबसे पहले हम आधा कप रौंगी को अच्छे से धोकर एक कुकर में ले लेंगे। इसमें ढाई कप पानी डाल लेंगे। अब हम इसमें दाल से पाँच गुना पानी डालेंगे। इसमें एक तेज़पत्ता, दालचीनी, दो लौंग, थोड़ी सी क्रश की हुई दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, उसका हम ऊपर से छिलका उतार के दाने इस तरह से थोड़े निकाल लेंगे। ये सब चीज़ें कुकर में डाल लेंगे और अब हम रौंगी को बॉईल कर लेंगे। हाई फ्लेम पर एक विसल आने देंगे। एक विसल आने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए पकाएंगे। जब तक रौंगी बॉईल होती है, हम अरबी को मदरे में डालने के लिए तैयार कर लेते हैं। हम अरबी के छोटे पीसीस कर लेंगे। ये हमने अरबी के पीसीस कर लिए हैं। अगर हम इन्हें कप में मेजर करते हैं तो ये लगभग तीन चौथाई कप हैं। वैसे आप अरबी की मात्रा अपने इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम अरबी को फ्राई करेंगे। मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। अरबी को मैं यहाँ पे शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अरबी को हम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे।
फ्राई करते हुए हम इसे बीच-बीच में हिलाते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। अरबी को अच्छे से फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ जब हम इसे खाते हैं तो ये गले में इरिटेशन करती है। अरबी को फ्राई करते हुए मुझे लगभग 10 मिनट का समय हो गया है और इसका कलर भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और अरबी को एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। वैसे तो अरबी 10 मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाती है, पर इसे चेक करने के लिए एक बड़ा पीस लेकर उसे चाकू से कट करें। अगर वो इजीली कट हो जाता है तो अरबी अंदर तक फ्राई हो गई है। आइए अब रौंगी को चेक कर लेते हैं। रौंगी बॉईल हो गई है और आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत कम पानी है। मदरे में कम पानी डलता है, इसलिए हमने इसमें कम पानी रखा है। रौंगी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें से तेज पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची व दालचीनी निकाल लेंगे, क्योंकि इन सब का फ्लेवर ऑलरेडी रौंगी में एब्जॉर्ब हो चुका है। वैसे जब धाम में इसे बनाया जाता है तो ये सब चीज़ें उसमें से नहीं निकाली जाती हैं, बल्कि खाते समय ही उन्हें निकाला जाता है। तड़के के लिए हम एक तिहाई कप देसी घी गरम कर लेंगे। इसमें आधा चम्मच जीरा व एक सूखी लाल मिर्च डालकर भून लेंगे। मैंने तड़के के लिए जो देसी घी इस्तेमाल किया है उसी में मैंने पहले अरबी फ्राई की थी। अब हम इसमें तीन चौथाई कप गाढ़ा दही डाल लेंगे। फ्लेम को हम लो रखेंगे। जब हम तड़के में दही डालते हैं तो बहुत सारे छींटे उठते हैं, इसलिए पहले हम थोड़ा सा दही डालकर हिला लेंगे और फिर बाकी बचा हुआ दही डाल लेंगे। अब हम दही को लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये फट जाएगा। फ्लेम को हाई कर लेंगे और दही को पकाएंगे। दही को भूनने में काफ़ी समय लगता है। हाई फ्लेम पर भूनने से ये थोड़ा फास्ट हो जाएगा। जब हम दही को भूनते हैं तो ये बर्तन से चिपकता है, तो इससे बचने के लिए या तो आप नॉनस्टिक कढ़ाई यूज़ करें या फिर हम कढ़ाई में चिपके हुए दही को कड़छी से उतारते रहेंगे। अगर फिर भी दही कढ़ाई से चिपक रहा हो तो आप थोड़ा सा देसी घी और ऐड कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि दही का पानी ऑलमोस्ट सूख गया है, तो अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
दही को भूनते हुए मुझे लगभग आठ से नौ मिनट का समय हो गया है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो गया है। दही का टेक्सचर भी सैंडी हो गया है। इसमें ग्रेन्स जैसे आपको दिखेंगे। इसका मतलब है कि हमारा दही अच्छे से भुन गया है। अगर हमारा दही अच्छे से नहीं भुनेगा तो मदरा थोड़ा खट्टा रह जाता है। यहाँ पे देखिए, हमें दही का इस तरह का कलर चाहिए। अब हम इसमें एक चौथाई कप फ्रेश क्रीम डाल लेंगे। मैंने यहाँ पर दूध की मलाई ली है। फ्रेश क्रीम डालना ऑप्शनल है, पर यह मदरे को रिच लुक देती है और साथ में ही टेस्ट को भी इन्हांस करती है। मलाई को भी हम ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर व एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। इसमें उबली हुई रौंगी डाल लेंगे। यहाँ पर रौंगी में पानी थोड़ा कम हो गया है तो अब हम इसमें लगभग तीन चौथाई कप पानी गर्म करके डाल लेंगे। फ्लेम को हाई कर लेंगे। अब हम इसमें फ्राई की हुई अरबी डाल लेंगे और नमक भी डाल लेंगे। मैं यहाँ पर आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें। एक बार अच्छे से स्टर कर लेंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने देंगे, फिर इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। लो फ्लेम पर पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, तो अब इसे चेक कर लेते हैं। मदरा रेडी हो गया है, तो अब हम गैस बंद कर लेते हैं और इसे ढककर कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं। आप मदरे को राइस के साथ सर्व करें। मदरा हैवी होता है, इसलिए एक साथ इसे बहुत ज़्यादा अमाउंट में ना खाएं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो please like, share and subscribe my channel. आप इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये कैसी लगी। Thanks for watching.